अगर आपके UPI नंबर से कोई गलत Transaction हो जाता है तो आप उस जो गलत Transaction हुआ है उस पैसे को वापस कैसे ला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में यही बता बात करने वाला हूँ कि कैसे आप अपने UPI नंबर के गलत Transaction के जो गलत पैसा किसी दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गया है उसको कैसे वापस ला सकते हैं। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो से वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यहाँ अगर आपने किसी को अपने UPI के थ्रू या UPI नंबर से या अपने क्यूआर कोड को स्कैन करके किसी के पास पैसा अगर भेजा है और वो जो पैसा गया है जिसके पास जाना चाहिए उसके पास ना जाके किसी थर्ड पर्सन के पास चला गया है और आपका पैसा फंस जाता है। ऐसे सिनेरियो में बहुत बार ऐसे केसेस आए हैं जिसमें कि ऐसे पैसे कभी-कभी क्या होता है कि लोगों के पास वापस ही नहीं आ पाते हैं, उनको वो पैसा नहीं मिल पाता है। तो आज के इस वीडियो में वही मैं सॉल्यूशन बताना हूँ कैसे आप उस पैसे को वापस ले सकते हैं। सबसे पहले तो करना क्या होगा दोस्तों, आपको जिस भी आपने पेमेंट किया है उसका जो Transaction आईडी है, आपको जो उसका प्रॉपर जो, जो मैसेज आया है उसको आपको सेव कर लेना है। उसके बाद अपने गूगल ऐप को ओपन करना है। गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको देख रहे होंगे, आपको सर्च बार में टाइप करना है एन पी सी आई। आपको साइट सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको एन पी सी आई का ऑफिशियल यहाँ पे जो आईडी है वो ओपन हो जाएगी। इसको आपको यहाँ पे एक बार टाइप करके इसको ओपन कर लेना है। ओपन जब आप कर लेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक आपको ऑप्शन शो कर रहा होगा थ्री लाइन का, इसी थ्री लाइन पे आपको एक बार टैप करना है। चलिए टैप कर लेते हैं। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा गेट इन टच का, इस पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक और ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे, contact with us, UPI complaint, other product complaint. आपको UPI complaint के ऑप्शन पे टैप करना है। इतना करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है। यहाँ पे आपको Transaction का ऑप्शन आ रहा है, Transaction के ऑप्शन पे टैप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स मांगे जाएंगे जिसको आपको एकदम करेक्टली आपको फिल करना है, कोई भी उसमें मिस्टेक नहीं करना है। तो यहाँ पे आपको नेचर ऑफ Transaction का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपने पर्सन टू पर्सन अगर पैसा भेजा है, यानी कि आपने किसी पर्सन टू पर्सन भेजा है तो उसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपने आ, किसी मर्चेंट को भेजा है या आप किसी शॉप पे गए हैं, किसी स्टोर पे गए हैं, किसी दुकान पे गए हैं, तो उसको आपने गलत Transaction कर दिया है तो वो आपको यहाँ पे वो ऑप्शन सेलेक्ट करना है। कोई भी जो आप दोनों में से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पर्सन टू पर्सन का ऑप्शन मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे इशू का ऑप्शन आ रहा है, इशू वाले सर्च बार में आपको टाइप करना है किस प्रकार से आपका जो Transaction हुआ है गलत हुआ है, वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। अगर गलत Transaction हुआ है तो यहाँ पे आपको incorrectly transfer to another account का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कमेंट में जो भी डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पे फिल कर देने हैं, जो मैसेज आपको रिसीव हुए हैं उसको यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना है।
इसके बाद आपको मैंने बताया कि आपको उस Transaction का Transaction आईडी आपको जहाँ पे आपने जिस प्लेटफॉर्म से आप पेमेंट करेंगे उसकी Transaction हिस्ट्री में जाएंगे तो वहाँ पे आपको Transaction आईडी शो कर जाएगी। वो Transaction आईडी आपको यहाँ पे जो भी होगा एक्स वाई जेड वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पे देखिए please enter your transaction reference number, it starts with one seven eight nine R zero. इतने नंबर से वो Transaction आईडी का जो नंबर होगा वो स्टार्ट होगा। उसके बाद आपको अपना जो बैंक अकाउंट है, जिस बैंक अकाउंट से पैसा डिडक्ट हुआ है उस बैंक अकाउंट को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन सिलेक्ट आपको टाइप करके नहीं करना है, सिलेक्ट आपको यहाँ से करना है जो सर्च बार में ऑप्शन आ रहा है। तो जिस भी बैंक का आपका अकाउंट रहेगा वो आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। आपको अपना वो UPI आईडी इसमें इंटर करना है जिस UPI आईडी से वो Transaction हुआ है, वो गलत Transaction हुआ है, वो UPI आईडी जो भी होगा एक्स वाई जेड वो आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। इतना करने के बाद आपको वो जो Transaction हुआ उसका अमाउंट यहाँ पे इंटर करना है, जो भी Transaction अमाउंट है। डेट ऑफ Transaction आपको सिलेक्ट कर लेना है कि कौन सी डेट का Transaction हुआ है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आपको जो वैलिड ईमेल आईडी है वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है, जो भी आपकी वैलिड ईमेल आईडी है। उसके बाद आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे इंटर कर देना है, जिस भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से आपका वो UPI नंबर चालू है। उसके बाद यहाँ पे आपको अटैच योर बैंक स्टेटमेंट, आपका जो बैंक स्टेटमेंट है उसको पीडीएफ या फिर उसको आप जेपीजी फॉर्मेट में आ, सेव आपको कर लेना है। यहाँ पे आपको उसको अपलोड कर देना है। दो एमबी से ज़्यादा वो फाइल नहीं होनी चाहिए, उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना है। अपलोड जैसे करेंगे तो उसको बाद आपको यहाँ पे सबमिट में क्लिक कर देना है। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से आपका टिकट या रिक्वेस्ट आपका राइज हो जाएगा। उसके बाद वहाँ से एनपीसीआई जो टीम है वो इस पर वर्क करेगी और आपका पैसा रिफंड आ जाएगा 24 टू 48 आवर्स में।